Hi everyone, welcome back to the React.JS in the video tutorial और इस वीडियो के दर हम बात करेंगे component will unmount के बार में एक life cycle method होता है component will mount और यह कब use होता है और एक practical example देखेंगे कि यह किस तरीके से इसको implement कर सकते हैं और कैसे इसको call कर सकते हैं ठीक है सबसे पहले मैं आपको एक diagram दिखाऊंगा इस टाइग्राम के अंदर आप यह देखेंगे कि यह कहां पर exist करता है ठीक है सो तीन फेज होते हैं mounting, updating and unmounting component will mount अकेला एक life cycle method होता है जो unmounting के काम में आता है इसका मतलब कि जब एक component हमारा जो होता है वो destroy हो चुका होता है या फिर उसको unmount कर देते हैं यूजर के delete करते हैं को example दिखाना है user has been deleted तो आप component will unmount के अंदर इसका यूज कर सकते हो कोई भी और कोई API कोल करनी है कोई और event कोल करना है वो भी इसके अंदर कर सकते हो ठीक है अब इसके थोड़ा से theoretical part पड़ते हैं component is unmounting जैसे component unmount होने वाला उससे just पहले यह call होता है ठीक है और इसके अंदर एक और very important चीज कर गई है कि इसके अंदर हमें should not call the set state set state कभी भी call नहीं करने चीए क्योंकि जब यह unmount होई चुका है तो render होगा क्या हमारे बास component नहीं है तो state उसके अंदर update करवा के हम क्या करेंगी इसलिए मैं use नहीं कर सकते है और यह कब करवाना होता है perform any necessary cleanup जैसे कि timer हो गया cancel network request वगयर हो गई इनके call करने के लिए हम timers को use करते है अब tactical example देखते है मेरे पास सबसे पहले मैं user का component बनाऊँगा और उसके बाद में एक button करूँगा user delete उसके बाद में component will mount को call करवाँगा example आपको perfectly दिखागा उसके बाद में confident feel करोगे और बहुत comfortable रहोगा component will unmount के साथ में ठीक है so let's start so first of all मैं एक component लेता हूँ नाम है user .js और इससे मैं RCC के थ्रू complete create कर लेता हूँ short command के थ्रू और इसके अंदर मैं अब यहां पर कुछ एक UL ले लेता हूँ for simple और इसके अंदर मैं एक Li भी ले सकता हूँ alright so very simple example के लिए मैं यहां पर जैसे एक name ले लेता हूँ just simple user information like Anil alright और कुछ छोटी छोटी और information तो तीन चैसे की email fabanilc2 at test.com और contact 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 के अंदर आप कुछ भी ले सकते हो like 000000 perfect so मेरे component यहां पर कॉल होगा है अब मैं यहां पर एक unmount function call बनाता हूँ component will unmount ठीक है और मैं यहां पर एक simple alert लगाता हूँ और इस alert में आप में simply लिखता हूँ user has been deleted perfect और अब मैं इस app के अंदर आके इसको सबसे पहले import करता हूँ user from और इसके अंदर लिख सेते हैं user perfect और अब मैं इस state ले लेता हूँ state लेने के लिए मैं constructor बनाता हूँ constructor super call करूँए उसके अंदर और अब मैं state define कर दूँगा distort state के अंदर मैं आप लिख देता हूँ toggle और initially यह true रहेगा perfect अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पे एक बटन ले लेता हूँ और बटन पे लेता हूँ delete user perfect और अब इसके बेस पे मैं एक यहाँ पे delete user के बेस पे state update करवाँगा ठीक है on click और यहाँ पे मैं बेसिकली लिख सकता हूँ this dot set state set state के अंदर से मैं यहाँ पे call करूँगा toggle को इसका opposite कर दूँगा so opposite करने के लिए मैं यहाँ पे लिखूँगा this dot state dot toggle और जो यह toggle होगा यह opposite होगा हर बार perfect तो यहाँ पे को complete code दिख जाएगा यहाँ पे ठीक है और after that मैं यहाँ पे user था उसके लिए code लिखता हूँ यहाँ पे this dot state dot toggle अगर यह true है तो यहाँ पे user component को दिखा सकता है else else yes यहाँ पे हम null define कर सकते है perfect अभी हम देखेंगे यहाँ पे user की information दिख रही है और चैसे ही मैं इस पे delete user क्लिक करूँगा तो हम पे set state call होगी और यह hide हो जाएगा और चैसे ही hide होगा that means यह वाला component हमारा यहाँ से destroy हो चुका है ठीक है let's try कर रहा है जैसे मैंने करा इसने बोला user has been deleted यह पहले call होगा और जैसे यह call होगा उसके बाद में यहाँ से हट जाता है यह वाला ठीक है दोबर से try कर सकते है perfect इस तरह के साब देख सकते हो कि user कैसे delete हो रहा है यहाँ ठीक है वाप यसे show भी हो जाएगा delete भी हो जाएगा क्योंकि आपने toggle लगा है ठीक है तो हर बार देख रहे हो आप जैसे हम user को delete कर रहे हैं तो user को delete टरने का यहाँ से जो component will unmount को लिखाते है यह call हो रहा है यह है simplest use कि हम component will unmount को कैसे कर सकते है आप इसको define कर सकते हैं कोई query है इस से related कोई opinion है कोई suggestion है तो आप मुझे comment box में कर सकते हो thanks for watching this video subscribe कर लो channel को don't forget to like this video and give a nice comment on that video thanks for watching bye bye